राची के कांकेध हाना शेत्र स्तित लौ युनिवर्सिटी की छात्रा से गैंग रेप मामले में आज फैसला आ गया है सभी ग्यारा दूशियों को कोट ने उम्रकेट की सजा सुनाई है 26 नवंबर को दुशकर्म की घटना हुई थी इसके 100 दिन पूरा होने से पहले यानि की 96 दिन बाद ही दूशियों को सजा सुना दी गई है दरसल इससे पहले 26 फरवरी को जज नवनीत कुमार की कोट ने इन सभी को दूशी करार दिया था सजा सुनाने के लिए 2 मार्च की तारीक तै की गई थी सुनवार को सजा के एलान के वक्त कोट में राज के डी जी पी कमल नयाद 24 भी मौझूद रहे इस मामले में एक नाबालिक आरोपी का मामला जिविनाइल जस्टिस गोड में चल रहा है आपको बता दे कि पिछले साल 26 नवंबर को राजधानी के कांके इलाके में संग्रामपुर में लौच हात्रा को अगवा कर उसके साथ गैंग रेप किया गया था इस मामले में 12 आरोपियों को पुलस ने तूसरे दिन गिरफतार कर लिया था निउन स्टेस प्रप्रामपुर में